हलो फ्रेंड्स वेलकम जी ओल अनावर यूट्यूब चैनल हेल्थी रियल वेल्ट है तो दोस्तो आन बात करेंगे नाख पे नजर आने वाले दाने या पिंपर्स बार बार उबर जाते हैं तो वो क्यों होते हैं? कौन से ऐसे घरे लोग पाए हैं जिनको अपना कर हम इनसे बहुत जल्दी निजाद पा सकते हैं? देखे कई बार नाख पर पिंपर्स उभर आ जाते हैं, बैक्टीरियल इंफिक्शन के कारण ये दाने के रूप में बढ़ जाते हैं अब इसका जो में कारण होता है वो बैक्टीरियल इंफिक्शन हो सकता है चहरा ठीक से साफ ना होने के कारण बैक्टीरिया ग्रो करते हैं और इसके कारण नाख पे दाने हो सकते हैं कई बार नाक के रोम चिद्रों के बंद हो जाने के कारण भी दाने नाक को अपना ठेकाना बना लेते हैं अब नाक के दाने आपके चेरे की खूबसूरती को चीन सकते हैं नाक पर दाने की समस्या दूर करने के लिए कुछ घरेलू उपाई जरूर अपना है जो आपके लिए बहुत ही helpful रहेंगे तो एक की सबसी पहली चीज़ है दही और tea tree oil नाक पर दी दाने नजर आते हैं तो नाक पर आप दही और tea tree oil का मिश्ण लगाएं दही और tea tree oil में antibacterial good होते हैं एक चमस दही लीजे दो बून tea tree oil डालिए नाक पर इस मिश्ण को लगा कर छोड़ दीजे 15 मिनट बाद नाक को साफ पानी से धोल लेजे धीरे धीरे नाक के दाने ठीक हो जाएंगे दूसरी चीज़ है मुलतानी मिठी मुलतानी मिठी के मदद से आप नाक के दाने की समस्या को दूर कर सकते हैं मुलतानी मिठी के powder में गुलाब जल मिला लेजे इस मिश्ण को नाक और दाने वाले दोनों हिस्से पे लगा लेजे मुलतानी, मिट्टी जब नाक पर सूख जाए उसे साफ पानी अंगी लितौले के मदद से नाक से हटाले अब आपको ये रेमेडी जल्दी जल्दी करनी होगी तो एक दिन छोड़ कर आप इसे करें इससे नाक के दाने जल्दी सूख जाएंगे और धीरे धीरे दानों की समस्या खतम हो जाएगी इसके अलावा अलावा अलाविरा जल का प्रयोग कर सकते हैं अलाविरा की मदद से आप दाग दबे और दाने की समस्या दोनों को दूर कर सकते हैं के लिए आपको अलोविरा का जो ताजा जल है उसे नाग पे लगाएं और 10 मिनट बाद नाग को पानी से धुल ले इसके अलाव आप नीम की पेस्ट का प्रियोग कर सकते हैं नाग पर दाने की समस्या को दूर करने के लिए नीम का पेस्ट बनाएं नीम में एंटी बैक्टरि और हल्दी ओट मील और हल्दी की मदद से नाग के दाने से चुटकार पा सकते हैं ओट मील का पाउडर बना लिए उसमें हल्दी मिलाएं शेहट डाल कर मिश्रन को नाग पर लगा के छोड़ दें और कुछ देर बाद साफ पाने से नाग को साफ कर लें तो ये वो पांच ग पर मिलेंगे तो दोस्तों आशा करती हूं यह वीडियो हेलफ पुल रहे होगी योदि वीडियो पसंद आए तो इस में दोस्तों शेयर करें और चानल को लाइक और सब्सक्राइब करके ही जाएं तो फिर मिलते हैं तब तक के लिए नमस्कार